आज हम पहुंच गए हैं दुनिया की सबसे उंची सीव परतिमा विश्वा सव रूपम में इसकी उंचाई है 399 फिट और सबसे पहले हम अंदर एंट्री करते हैं तो इसके लिए हमको लेनी पड़ेगी यहां से टिगट और टिगट की प्राइस है टोटल 400 रूपे 200 रूपे तो आप यदि अभी जैसे नीचे से देख रहे हैं इसके लिए और 200 रूपे यदि आपको मूर्ति के अंदर से होकर उपर तक दर्शन करने हैं इसके लिए आपको 200 रूपे के अलग टिगट लेनी पड़ेगी और इस टाइप का आपको एक हाथ पर बांधने के देख रहा है तीन सो उनेतर फिट की हाइट है इस मूर्ति की और अभी हम इसके एक साइड में पहुंच गए हैं और यदि आप सामने की साइड में देख रहे हैं तो छोटी सी आपको एक और मूर्ति दिखाई दे रही है ये इसी मूर्ति का एक छोटा रूप त्यार करके रखा हुआ है और ये देखे मैं तोड़ा आपको जूम करके दिखा देता हूँ पेर देखे कितना बड़ा विसाल का इपेर है और ये जो छोटी मूर्ति है इसको पहले आपको मैं पासमे ले जाके दिखाता हूँ तो जो मेन मूर्ति हम उपर देखने जा रहे हैं उसका एक यहाँ पर आपको सामने देखने को मिलेगा और यहाँ पर मुझे सबसे अच्छी चीज लगी कि इतनी यहाँ पर हर्याली है बहुत सारे तरे-तरे के पेड़ पोदे यहाँ पर लगाए वे हैं इकाउन बीगा जमीन की जो पाड़ी है उस पर यह पूरी मूर्ती बनी हुई है और दोस्तों आपको जानकर हेरानी होगी इस मूर्ती को बनने में 10 साल का समय लग गया यह जो आप देख रहे हैं इसमें 10 साल का समय लग गया और यह आप सामने जो मूर्ती के नीचे गेट देख रहे हैं यहीं से आपकी entry होती है और सबसे अच्छी बात है कि आपको जूते, चपल और यहां तक की सोक्स भी बाहर उतार कर ही अंदर जाना होता है, अंदर जाने के लिए देखे बिलकुल 5 star luxury यहां पर office type का पूरा नीचे बना हुआ है और यहां पर lift लगी हुई है जो आपको सीधा उपर ले कर जाती है मूर्ती के अंदर दर्शन करने के लिए, दस लोग यहां पर एक साथ बेट कर मूर्ती के उपर तक दर्शन करने के लिए जा सकते हैं अब हम lift में चड़कर उपर की साइड में आ चुके हैं और यह मूर्ती के जो कान का कुंडल है उसके नीचे हम अभी खड़े हैं और यह height है अभी लगबग 280 फिट की और इसके साथ ही यहां पर नाग भी बनाया हुआ है यह देखे यह तो नाग का कुंडल है और इसके साइड में आप देखेंगे तो यहां पर नाग बनाया हुआ है इस मूर्ति को बनाने में 3,000 टन इस्टील और लोहा लगा इसके अलावा मूर्ति के अंदर 4 लिफ्ट और 3 सीडिया इसके अंदर इस्तमाल की गई है जो आपको उपर के साइड में लेके जाती है अब आप यहां से देखें यहां पर काच का रस्ता बनाया हुआ है काच का बिरिज बनाया हुआ है और यहां पर आप एक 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 करके सभी लोग जाते है इसको देखने में थोड़ा एक रोमांच कारी अन्बो होता है और बहुत लोग यहां पर जाते हैं तो डर भी जाते हैं क्योंकि सीधा नीचे दिखता है और 280 feet से ज़्यादा की height है तो जिनका पहले कभी काम नहीं पड़वा इस तरही की जगे जाने के लिए तो वो थोड़ा सा यहां पर डर जाते हैं इसके अलावा मैं आपको बता दूँ इस मूर्ती में 200 km की speed से भी यदि हवा चल जाए तो भी कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है यहां पर देखिए यह बहुत इशांदार एक तिरसुल बनाये हुआ है इसी काज के रस्ते से यदि आप आगे जाएंगे तो तिरसुल बनाये ह और बहुत लंबे चोड़े एरिया में देखिए पेड़ पोदे लगाए हुए हैं और यहां पर नीचे रोडे बने हुए हालांकि टिगट 400 रुपे का है लेकिन जितनी ये लोग सर्विसेस दे रहे हैं मदन जी पालिवाल ने इस मूर्ती का निर्मान कराया है वो देखके लगता है कि टिगट की जो प्राइस से वो बिल्कुल वर्थीट है क्योंकि बहुत अच्छी यहां पर सिक्यरोटी का सिस्टम किया गया है इतनी उंचाई पर बच्चे भी जाते हैं माईलाएं भी जाती है तो सबके लिए प्रोपर सिक्यरोटी का सिस्टम किया गया है उप इसके ठीक सामने ये मूर्ती स्तापित है और यदि हम कुछ नंबर्स की बात करें तो ये जो नंदी मराज है इनकी समझो व्य हाइट है लंबई है वो है 37 फिट और मूर्ती के यदि हैं आप चेरे और जटा की बात करें तो वो है बहतर फिट आंक है 18 फिट वो है 31 फिट का और यहां पर भगवान चीव को द्यान और अलड मुद्रा में दिखाया गया है इस मूर्ति को बनाने में 10 साल और 300 करोड रुपे की लागत है बहार आपको बहुत सांदार पार्किंग मिल जाता है जहां पर आप अपने वहान खड़े कर सकते हैं यदि आपके साथ में कोई बेग वगरा भी है सामान है उसको रखने के लिए भी यहां पर अच्छे से अनंदर इस्टोर बनाया हुआ है 300 करोड रुपे की लागत से बने इस मूर्ति के लिए मदंजी पालिवाल को देशी ट्रेवलिंग और आप सभी दर्शकों की तरफ से एक धन्यवा तो बनता है हर हर मादेव दूस्तों